मैं बीपी सिंह आज आपको सीक्वेंस के बारे में जानकारी देंगे, सीक्वेंस बताएंगे, ठीक है। Finite sequence, infinite sequence, range of sequence, bounded, unbounded, bounded below, bounded above. चलिए देखते हैं तो सीक्वेंस होती क्या है। Sequence of real number. A function f such that n tends to r is said to be to be sequence of real number. Real number and denoted by Fn, ऐसे ये ब्रैकेट लगाते हैं, ए एन से भी डिनोटेड करते हैं कुछ लोग, एस एन से, बी एन से, तो मैं ज़्यादातर ए एन लेके चलूंगा, ठीक है। क्या लेके चलूंगा मेरे बच्चों? A N. अब मैं दिखा रहा हूं ए एन बराबर द सीक्वेंस, और इसे खोलूं मैं तो one, one upon two, one upon three, one upon four, one upon five, ये सीक्वेंस है गई। आइए मैं इसे दूसरे तरीका से बताता हूं। ये मैंने एक जो फंक्शन माना था ना, f such that n tends to r, तो मैं कोई नेचुरल नंबर ले रहा हूं, वन टू थ्री फोर, कितने भी ले लो इस हिसाब से। और मैंने यहां एफ एन बराबर लिया one upon n for all value n belongs to capital N, natural number है जितने भी हैं नेचुरल नंबर। इस हिसाब से अगर मैं फंक्शन बनाता हूं ये एफ एन बराबर वन अपॉन एन, तो यहां क्या होगा, वन अपॉन वन वन, यहाँ क्या होगा वन अपॉन टू, यहाँ क्या होगा वन अपॉन थ्री, यहाँ क्या होगा वन अपॉन फोर, यही तो हो गया। अब मैंने देखा अगर मैं इसमें इसे डिनोटेट करता हूं तो ये वैल्यू जो हुई, ये वैल्यू एफ वन की तो हुई, ये वैल्यू हुई तो एफ टू की हुई, ये वैल्यू हुई एफ थ्री की हुई, ये वैल्यू एफ फोर की हुई, ठीक है। तो ये जो है F one F two, here F one F two F three F four और भी जितने भी तुम लिखो, यही सीक्वेंस होती है। सेट अलग होता है, सेट नहीं है, यही एलिमेंट सीक्वेंस है ये जो है। लेकिन इसे मैं कैसे डिनोटेट करूंगा, इसे मैं लिख सकता हूं ऐसे ए वन, इसे ए टू, इसको ए थ्री, इसको ए फोर डॉट डॉट, और फिर मैं इसे डिनोटेट कर दूंगा यहां ए एन से, और ऐसे लिखते हैं। ये एलिमेंट जो होते हैं ये सीक्वेंस होती है, सेट नहीं होता, ठीक है। तो मैं आगे बताता हूं, ये सीक्वेंस की डेफिनेशन है। Sequence of real number a function f such that n tends to, इसका अर्थ जानते हैं, प्रत्येक नंबर नेचुरल नंबर का बना इसमें जाकर रियल नंबर। Is said to be sequence of real number, कोई खास डेफिनेशन नहीं, वैसे ही बस लिख दिया है, क्योंकि जो ये एलिमेंट होते हैं यही सीक्वेंस है। आइए इसमें मैं अब आपको बताता हूं फाइनाइट सीक्वेंस, और एक दो एग्जाम्पल देता हूं। चलिए एक और एग्जाम्पल, पहले इसका ए एन इक्वल टू मैंने ले लिया ये टू की पावर एन, या खोलेंगे आप तो टू, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर। और लेते हैं, चलो एक और एग्जाम्पल ले लो, ऐसे ले लो, चलो यार वन अपॉन टू की पावर एन, ठीक। तो ये क्या होगा, one upon two, one upon two का स्क्वायर, वन अपॉन टू का क्यूब, ये सब सीक्वेंस कहलाती हैं। आइए इसमें फाइनाइट और इनफाइनाइट सीक्वेंस क्या होती है ये देखते हैं, ठीक है। Finite sequence, finite sequence, a sequence A sequence is called finite sequence, called finite sequence if it has a finite number of term. जैसे मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, वन टू थ्री कहां तक ले लिया, थर्टी तक ले लिया। तो यहां में नंबर कितने हैं, फाइनाइट है। ठीक है, चलिए अगला बताते हैं इनफाइनाइट सीक्वेंस। यही डेफिनेशन है सेम, बस फाइनाइट की जगह पे आपको क्या लिखना है, इनफाइनाइट। इसको दोबारा लिख रहा हूं, a sequence is called called infinite sequence if it has an infinite number of term. इसका भी एक एग्जाम्पल लेते हैं, चलिए इसका चलो यही ले लेते हैं, वन टू थ्री फोर कहां तक, इनफाइनाइट तक। ठीक है, एक और लेता हूं मैं, minus one minus two minus three कहां तक, माइनस इन्फिनिटी तक। अब बात आती है, अगला टॉपिक है रेंज ऑफ सीक्वेंस। ठीक है, range of sequence, the set of all distinct element Distinct element of a sequence called range of sequence. Of sequence. इसके लिए भी मैं एग्जाम्पल लिख देता हूं। मैं ऐसे लिख रहा हूं one two three five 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 five. तो इसकी रेंज यहां समझाने के लिए क्या है, ऑल डिस्टिंक्ट एलिमेंट। तो इसकी जो रेंज हुई वो वन टू थ्री फोर और फाइव, बस इतनी हुई। ये नहीं रिपीटेड नहीं ले सकते, डिस्टिंक्ट एलिमेंट। एक और मैं ले रहा हूं माइनस वन की पावर एन, खोलिए इसे, one minus one one minus one one minus one one minus one, ऐसे ही चलेंगे। तो इसकी रेंज क्या हुई, वन और माइनस वन। ठीक है, तो समझ गए, अलग अलग जो एलिमेंट होते हैं वो रेंज होती है। चलिए आगे बताते हैं आपको बाउंडेड सीक्वेंस। चलिए बाउंडेड सीक्वेंस शुरू करते हैं। या एक और छोटी सी हमें सीक्वेंस आती है कांस्टेंट सीक्वेंस, उसे और लिखे देते हैं। चलिए कांस्टेंट सीक्वेंस क्या होती है? A sequence is constant is constant if it has constant term, that is a n बराबर क्या हो, c हो। जैसे मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, ये क्या है, फाइव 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 कांस्टेंट, और यहाँ की रेंज भी लिख दो, यहाँ रेंज सिर्फ क्या है, इसकी रेंज फाइव है, ठीक है। बाउंडेड सीक्वेंस, चलिए इसकी डेफिनेशन लिखते हैं, बहुत ही इजी है। Let A and B two real number, then the sequence, then the sequence A N, ये इधर ही लिख देता हूं, is bounded above if A N is less than and equal B for all value n belongs to N. Here B is called an upper bound of sequence A N. चलिए मैं इसके लिए एक एग्जाम्पल लिखता हूं, ठीक है। या आप खोलेंगे तो ये आएगा one, one upon two, one upon three, one upon four, one upon five, कितना भी आप ले जाएं तो ये जो वन है ये सबसे बड़ा है हमें, ठीक है। तो ये वन जो है क्या है, सबसे बड़ा है। तो यह ए एन, यहाँ देखोगे ए एन लिख रही है, A A N is less than and equal one. Here one क्या है, यहाँ अपर बाउंड है। क्या है one, upper bound. Here one is upper bound, ठीक है। तो ये सब छोटे होंगे वन, और या मैं ये कहें कि हम लोअर लोअर तो हम देख ही नहीं रहा, वैसे ये बाउंडेड है, मैं आगे बताऊंगा इसी को बाउंडेड बना के। अभी तो हमें क्या देखना था, बाउंडेड एबव, इससे बड़ा कोई नहीं है वन से, वन सबसे बड़ा है। आइए अब बाउंडेड बिलो की डेफिनेशन देखिए।
Let A and B are two real number, then the sequence A is bounded below if, वहां मैंने कैसे लिखा था उसका उल्टा कर रहा हूं बस, ठीक है। अब मैं इसे लिख रहा हूं बड़ा हुआ है तो यहां क्या होगा, ए एन बाउंडेड बिलो कह रहा है, ठीक है। तो ये बड़ा होगा बी से, बी सबसे छोटा एलिमेंट होगा, या इसे मैं ऐसे भी लिख सकता हूं b is less than and equal a. Here b is called lower bound of sequence A N. मैंने वही कुछ नहीं बदला, वहां मैंने बड़ा कर दिया और यहां मैंने छोटा कर दिया है, ठीक है। चलिए इसके लिए मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं। वन, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर, कितना भी ले जाइए आप, ये सबसे छोटा होगा वन। क्या होगा? छोटा। तो मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं यहां one is less than and equal a, ठीक है। ये वन बराबर हो सकता है, लेकिन यहाँ तो सारे एलिमेंट बड़े ही होंगे इससे, ठीक। तो ये यहां पर हियर वन क्या है, यहां पर लोअर बाउंड। अब बात आती है, चलिए बाउंडेड सीक्वेंस क्या होता है वो डेफिनेशन बतानी है। Bounded, if a sequence is bounded is bounded below and above, bounded above. That is, मैं ज़्यादा डेफिनेशन नहीं लिख रहा, बस ये दिखा रहा हूँ, a is less than and equal a n is less than and equal b, where a यहां पर क्या है, a is lower bounded और b is upper bound, b is upper bound. ठीक है, अब मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, चलो मैं यही ले रहा हूं, one one upon two, one upon three, one upon four, one upon infinity लिखोगे और वन अपॉन इन्फिनिटी का मान क्या होगा, जीरो। तो ये सब किसके बीच में, वन और जीरो के बीच में रहे। कहने का मतलब है कि वन जीरो से तो ये बड़े होगा वन अपॉन एन, परंतु वन के बराबर या वन से छोटा होगा, तो ये क्या कहलाएगा, बाउंडेड कहलाएगा। ठीक है, तो ये बाउंडेड की डेफिनेशन हुई। अपर बाउंड लोअर बाउंड दोनों इसमें होते तो उसे क्या कहते हैं, बाउंडेड कहते हैं। ठीक है, आगे अगले वो हमें बताएंगे इस नंबर टू में, और इसे ढंग से देखना। अब बताएंगे आपको कन्वर्जेंट सीक्वेंस, सब सीक्वेंस क्या होती है अगले लेक्चर में। तब तक के लिए thank you.